Namaskaram. आज हम जो गेम देखने वाले हैं वो Hikaru Nakamura और Magnus Carlsen जो कि करंट वर्ल्ड चैंपियन है, उनके बीच हुआ था। जब 21 राउंड के बाद ब्लिट्ज सेक्शन में वर्ल्ड रैपिड और ब्लिट्स का जो ब्लिट्ज सेक्शन था उसमें जब दोनों के पॉइंट्स इक्वल हो गए तो एक टाई ब्रेक लिया गया बेस्ट ऑफ 2 का। उसका ये पहला गेम है। तो हम लोग क्विकली गेम विंडो की तरफ जाते हैं। गेम में जो स्टार्ट हुआ वो E4, E5, knight to F3, knight to C6, bishop to B5, knight F6। Berlin defence हमेशा से एक पावरफुल चॉइस रही है ब्लैक से अगर हम हाई लेवल की बात करें तो। D3 खेला यहाँ पे Hikaru ने और बिशप C5। Definitely आप बिशप इंटू C6 नहीं मार सकते हो क्योंकि इसमें D cut C Ne5 मारा अगर आपने तो क्वीन D4 directly भी आ रहा है, या फिर bishop into F2, king F2, queen D4 check और E5 मर जाएगा। सो ये बहुत ही ईजी था। तो C3 खेला यहाँ पे, कैसल्स यहाँ पे कैसल किया व्हाइट ने भी और D6 खेला। अब आप देख सकते हैं इस पोजीशन में कि व्हाइट ने H3 खेला क्योंकि बिशप H4 जो है उसको आप कंट्रोल कर सकते हो ताकि ये पिन नहीं रहे F3 night. A6 खेला यहाँ पे, बिशप A4। Definitely अगर कोई सॉलिड रीजन नहीं है तो आपका किंग बिशप एक्सचेंज नहीं करना चाहिए आपको, और क्वीन नाइट से तो बिल्कुल भी नहीं। तो बिशप सॉरी B5 खेला यहाँ पे, बिशप टू C2। बहुत बार बिशप B3 पहले खेलते हैं पर उन कंडीशंस में हो सकता है पॉन C2 पे हो, तो इसलिए डायरेक्टली यहाँ पे बिशप C2 खेला व्हाइट ने। H6, rook E1, rook E8, B4। White कोशिश कर रहा है कि क्वीन साइड में थोड़ा स्पेस क्रिएट करे वो, और उसके बाद आप बिशप B3 भी जा सकते हो जिसमें Na5 stop हो जाएगा B4 के बाद। तो बिशप B6 खेला, A4, BD7। अब डेफिनेटली जो थ्रेट था वो A cut B5, A cut B5 और रुक A8 था, तो ब्लैक ने सिंपली BD7 खेल के A8 को प्रोटेक्ट कर दिया। नाइट BD2 खेला यहाँ पे, नाइट E7। ये एक बहुत पॉपुलर सिस्टम है जिसमें आप जो क्वीन नाइट है उसको आप शिफ्ट कर सकते हैं किंग साइड में। मतलब अगर वाइट डिले करता है D4 खेलने में और सेंटर में कोई प्रेशर नहीं और इस E5 pawn को स्पेशली अगर कोई सपोर्ट नहीं है तो ये मैन्यूवरिंग जो है ये बहुत एक कॉमन चॉइस है, नाइट E7 और नाइट G6 Spanish में या इटालियन में। तो नाइट F1 खेला यहाँ पे, A5, और ये ब्रेक बहुत इंपॉर्टेंट था। मुझे लगता है इसके बाद व्हाइट को बहुत ही केयरफुली खेलना था यहाँ पे, क्योंकि अब देख सकते हैं A5 के बाद जब बी कट A5 मारा यहाँ पे तो आफ्टर रुक इंटू A5 अब बिशप E3 खेला क्योंकि A1 hanging था, आप डायरेक्टली A cut B नहीं मार सकते थे क्योंकि A1 को प्रॉब्लम था। तो बिशप E3 के बाद बिशप इंटू E3 मारा, नाइट इंटू E3 और यहाँ पे नाइट G6 खेल दिया। अभी A cut B5, rook cut B5, और ये पोजीशन वैसे इक्वल लग रही थी इसमें, लेकिन बाद में जो एंडिंग क्रिएट किया मैग्नस ने यहाँ से, वो एक स्लाइड बेटर लग रहा था एक टाइम पे। BA4 खेला यहाँ पे, Rook to b8, bishop into d7, queen into d7। Double knights में से अभी ये बहुत ज़रूरी था कि किसके नाइट को अच्छा प्लेस मिलता है। तो क्वीन c2 खेला यहाँ पे, डेफिनेटली आइडिया यही है कि रुक b1 ले सकते हैं next move. Knight f4, king h2। बहुत कंडीशंस में ऐसा हो सकता है कि अगर आप किंग h2 पे नहीं रखते हो तो नाइट इंटू h3 sacrifice आ जाए, तो ब्लिट्स में नॉर्मली थोड़ा सा सेफ रहते हैं किंग को लेकर लोग, तो उस हिसाब से किंग h2 खेला। Queen b5, rook d1, definitely d3 को प्रोटेक्शन देना बहुत ज़रूरी था। क्वीन b2, रुक a2, और अब आप देख सकते हैं कि क्वीन एक्सचेंज होने के बाद जो f4 का नाइट है वो बहुत प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है d3 को। तो क्वीन c2 खेला, रुक इंटू c2, और अब d1 पे एक रुक फिक्स रखना पड़ेगा। रुक b3, और स्लाइटली अब बेटर वर्जन आता जा रहा है एंडिंग का ब्लैक के लिए, क्योंकि उसके रुक्स और नाइट भी f4 का बहुत एक्टिव लग रहा है। और इस कंडीशन में एक बार जब g3 खेला भी यहाँ पे वाइट ने, तो नाइट e6 खेलना पड़ा। इसके बाद हो सकता है नाइट c5 पे जाके फिर से d3 को अटैक करे। तो नाइट d2 खेला यहाँ पे, b3 पे थ्रेट है, रुक b7, definitely वापस रुक b8 जाने में कोई पॉइंट नहीं है इसमें, आप एटलीस्ट रुक b7 पे रख के दूसरा रुक b8 पे ला सकते हो, और बाद में b2 या फिर अगर नाइट हटता है तो b1 भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे नाइट dc4 खेला, नाइट dc4 को रुक a8 खेला, दोनों ओपन फाइल अभी ब्लैक के पास है, और ये पोजीशन डेफिनेटली ऐसा हो सकता है कि ब्लैक थोड़ा प्रेस कर सकता है आगे। किंग g2 खेला यहाँ पे, rook a4, pawn to f3। अब f3 खेलने का पॉइंट ये था कि आप एक तो आप किंग को लेके आ सकते हो सिंपली, और अब e4 को एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन है तो फ्यूचर में आप d4 के लिए भी जा सकते हो। सो नाइट d7 खेला यहाँ पे, d4, f6, जितना हो सके सॉलिड रख रहे हैं दोनों अपनी पोजीशन को, h4, h5, और अब इस पोजीशन में किंग f2 खेला यहाँ पे व्हाइट ने। लेकिन फिर भी मैं बोलूंगा कि ये पोजीशन डेफिनेटली ब्लैक को स्लाइट बेटर होनी चाहिए, क्योंकि आफ्टर किंग f8 आप देख सकते हैं दोनों ही रुक्स जो हैं वो अच्छे पड़े हुए हैं ब्लैक के लिए, और प्रेशर जनरेट कर सकता है ब्लैक आराम से। रुक d2 खेला, रुक d2 को रुक b1 आया, डेफिनेटली लास्ट रो में रुक लेके आके हो सकता है कि डबल करके फिर g3 और h4 को प्रेशर किया जा सके। और कुछ कंडीशंस में आप g5 खेल के hg fg आके h4 भी पासर क्रिएट कर सकते हो। तो d5 खेला यहाँ पे, फोर्स्ड किया e6 night को हटने के लिए, knight to c5, rook a2, rook c1, और इस कंडीशन में आप रुक इंटू a4 नहीं मार सकते हो क्योंकि नाइट इंटू c4 के बाद c3 को बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो सकता है। सो रुक dc2 खेला यहाँ पे c3 को प्रोटेक्ट करने के लिए, king e7, king f7, sorry king f7 को अभी किंग e2 खेला, और अब रुक इंटू c2 मार दिया उन्होंने। रुक इंटू c2 को रुक कट c2 मारा, g6 खेला, f5 square को कंट्रोल किया क्योंकि कभी नाइट आके उधर प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। सो रुक b2 खेला यहाँ पे, रुक b2 को f5 खेल दिया और f5 को अभी आप देख सकते हैं कि इस कंडीशन में अगर हम इसको मारते हैं तो आप पॉन टेक्स मार के नाइट इंटू नहीं मार सकते हो क्योंकि c4 मर रहा है और उसके बाद कोई थ्रेट नहीं है उसके बाद। सो यहाँ पे f4 खेला वाइट ने, e cut f4, pawn cut f4, g into f4, g into f4 के बाद नाइट f6 खेला और अभी आप देख सकते हैं ये दोनों पॉन दोनों ही साइड के f5 इधर वीक है और f4 h4 भी वीक है। सो रुक b8 खेला यहाँ पे, रुक b8 को नाइट कट d5 खेला, नाइट d6। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जब नाइट d5 मारा था तो उसके पहले तक पोजीशन मुझे ठीक लग रही थी ब्लैक की, लेकिन नाइट इंटू d5 को नाइट इंटू d5 तो आप डायरेक्टली नहीं मार सकते हो क्योंकि c4 मर रहा है। तो नाइट इंटू d6 के बाद यहाँ पे c cut d forced हो गया, knight d5, king to e6, knight b4 और नाइट b4 के बाद आप देख सकते हैं कि मेनली जो टारगेट हो सकता है वो c3 एक पॉन हो सकता है और नाइट e4 आके भी इसको टारगेट कर सकते हैं। सो नाइट e4 खेला यहाँ पे, c3 पे थ्रेट है, king d3, rook a3, c1 c3 को प्रॉब्लम है, तो रुक c8 खेला इसको बचाने के लिए और अभी किंग d7 आ गया। अभी आप देख सकते हैं कि कोई प्लेस नहीं है, अगर आप रुक लेते हो d5 पे तो सॉरी c4 पे तो d5 आ रहा है और फिर इस फाइल में कहीं पे जगह नहीं है तो आपको रुक d4 खेलना पड़ेगा और रुक इंटू c3 आ रहा है। तो रुक h8 खेला यहाँ पे, रुक h8 को आप देख सकते हैं कि h5 मर रहा है और यहाँ पर पहला मिस्टेक किया मैग्नस ने एक्चुअली इस गेम में। वैसे देखा जाए तो c3 मर रहा है लेकिन और रुक इंटू c3 मारना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे नाइट इंटू c3 मार दिया उन्होंने। नाइट इंटू c3 को आप रुक के थोड़ा देख सकते हैं कि क्या एक बहुत अच्छा कंटिन्यूएशन आ रहा है वाइट की तरफ से, क्योंकि खुद Nakamura का मैंने ट्वीट देखा था कि उन्होंने यहाँ पे ट्वीट किया था इस पोजीशन के बारे में कि वैसे ओवरऑल में अच्छा खेला लेकिन ये एक मिस कर देना नाइट c2, और दोनों के लिए ही मैग्नस ने भी मिस कर दिया था डेफिनेटली। यहाँ पर एक्चुअली देखा जाए अगर नाइट c3 के बाद तो नाइट c2 एक बहुत अच्छा मूव आ रहा था, क्योंकि अगर आप अभी नाइट c2 को रुक b3 लेते हो तो शायद किंग c4 के बाद c3 definitely मर रहा है और ये शायद बेटर होना चाहिए, वाइट को क्लियरली बेटर होना चाहिए। सो लेकिन गेम में उन्होंने रुक h7 खेला यहाँ पे, रुक h7 को किंग e6, रुक h6 check दिया और किंग f7 के बाद उन्होंने अभी किंग हटा लिया क्योंकि डिस्कवर्ड में चेक में प्रॉब्लम्स आ सकती थी, रुक के रैंक में या फाइल में किंग को नहीं रखना चाहिए नॉर्मली और स्पेशली टाइम प्रेशर में तो बिल्कुल नहीं। सो यहाँ पे नाइट e2 खेला, f4 मर रहा है, knight d5, knight into f4। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर आप नाइट इंटू f4 को मारते हो तो स्कीवर में किंग d5 और रुक इंटू f4 मार रहा है। यहाँ पर इस पोजीशन में देखा जाए तो दो पॉन अप है ब्लैक, लेकिन फॉर्मेशन इतना अच्छा नहीं है और किंग जो है वो d6 को मार सकता है, रुक h5 मार सकता है। तो इसमें ज़रूरी था कि पहले इस पॉन को मार दें क्योंकि d6 को प्रोटेक्ट करना इतना आसान नहीं होगा ब्लैक के लिए। सो रुक h5 मारा यहाँ पे, किंग g6, रुक g5 check देना बिल्कुल गलत हो जाता क्योंकि उस कंडीशन में फिर इस पॉन को पुश करना इतना आसान नहीं था किंग f6 और किंग h6 के बाद। लेकिन यहाँ पे रुक h8 खेला, रुक e4। अभी भी यहाँ पे d6 मारना अच्छा नहीं है क्योंकि आप पॉन पुश कर सकते हैं इसमें, और डेफिनेटली अभी भी कि रुक e6 या रुक d4 नहीं आ रहा है d6 को पुश करने के लिए, सपोर्ट देने के लिए। तो h5 खेला यहाँ पे, और आफ्टर किंग g5 h6 खेला, रुक h4 force था क्योंकि अगर आप पॉन पुश करते हो तो किंग g6, और इस कंडीशन में किंग इंटू d6 मार दिया उन्होंने, जिसमें आप देख सकते हैं रुक इंटू h7 के बाद ये सिंपली एक ड्रॉ पोजीशन। यहाँ पर उन्होंने ड्रॉ ले लिया था। अगर हम बात करें rook into h7, king into h7, king e5 की, तो किंग g6, king f4, और ये सभी को पता है कि ये आराम से ड्रॉ हो जाएंगी, तो इसको ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं है। और अगर हम बात करें ओवरऑल रिजल्ट की, तो जो तीन प्लेयर थे जो कि जिन्होंने मेडल जीता, उनमें से फर्स्ट तो आप देख सकते हैं कि Magnus Carlsen है, Nakamura ब्लिट्स में सेकंड है, रैपिड में थर्ड आए थे। पर जो सबसे बड़ा नाम था जो कि कुछ साल पहले रिटायरमेंट ले चुके थे, पर उन्होंने डिसाइड किया था कि क्योंकि रशिया में टूर्नामेंट हो रही है तो ब्लिट्स सेक्शन वो खेलेंगे, तो व्लादिमीर क्रामनिक को आप देख सकते हैं कि वो थर्ड आए। और उनका जो सबसे बेस्ट गेम मुझे लगा कि अगर पूरे टूर्नामेंट की भी बात करें तो पोजिशनली अगर सबसे कोई बेस्ट मूव आई होंगी तो जो अली रजा के साथ उनका गेम हुआ था, जहाँ पे उन्होंने रुक इंटू e6 मारा था, मुझे लगता है वो एक गेम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो हम डेफिनेटली देखेंगे। और वो एक गेम और भी कुछ गेम अगर क्रामनिक के अच्छे हुए हैं उसमें तो हम देखते हैं। तो मिलते हैं बहुत जल्दी, बाय, thank you.